फटाक 30 सेकंड में पूरी खबर डाउनलोड करें तक ऐप।
जीतन राम मांझी ने उर्फ गिरगिट मांझी, मैं आज अभी वो आ, मैंने सुना कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं, मेरी संवेदनाएं उनके साथ हैं, प्रभु राम में वो निष्ठा रखें, अवश्य ठीक होंगे। लेकिन इस गिरगिट मांझी ने आप देखिए सबसे पहले इन्होंने राम के अस्तित्व पे प्रश्न उठाया। इनकी हिंदुस्तान की एकता अखंडता में इनका विश्वास नहीं है, सनातन धर्म में इनकी आस्था नहीं है। हिंदुओं को इन्होंने गाली दिया, हिंदू धर्म को कमजोर बताया और फिर हिंदू धर्म के संवाहक, हिंदू धर्म का एक मजबूत करी, धर्म को आगे ले जाने वाले ब्राह्मणों को गाली दिया।
अनर्गल बयानबाजी, मतलब जो बयान आपने दिया मांझी जी को लेकर, वो बयान क्या वापस से ऐसे बयान हमें देखने सुनने को मिलेंगे क्या?
अगर मेरे धर्म पे कोई आघात करेगा तो जिह्वा काटने की बात किया है मैंने, मेरे धर्म को कोई गाली देगा तो गर्दन काटने की भी बात हो सकती है, तैयार रहना पड़ेगा।
बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम और राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने कुछ दिनों पूर्व एक ट्वीट किया था। ट्वीट पढ़ के सुनाऊंगी, उसके बाद बताऊंगी कि मैं किस शख्स के साथ बैठी हूँ। सुशील मोदी ने कहा कि जिसने मांझी जी को धमकी दी उसे भाजपा ने निलंबित कर साफ संदेश दिया कि दलित समाज को धमकाने या अपमानित करने वालों को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पार्टी सबका साथ, सबका विकास और सबका सम्मान सुरक्षित रखने के लिए प्रतिबद्ध है। हमारे साथ इस वक्त गजेंद्र झा मौजूद हैं, जिनके संदर्भ में ये पूरा ट्वीट लिखा गया है। ये ट्वीट जब आया उसके बाद आपका, आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या थी? आपके बारे में ही सुशील मोदी ने ये लिखा है।
जी जी आ, मैंने ये स्पष्ट कर दिया था आ, मीडिया माध्यमों से कि मैंने जो बयान दिया वो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता होने के नाते नहीं दिया था। मैंने यह बयान एक आ, राष्ट्रवादी होने के नाते दिया था। मैंने यह बयान एक हिंदूवादी होने के नाते दिया था। हाँ, मैं कहता हूँ कि मैं आ, हिंदू हूँ और आप कट्टर हिंदू भी कह सकते हैं, मुझे गजेंद्र झा को इससे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं जो हूँ वो हूँ। मैंने ये नाते एक ब्राह्मण के बेटा होने के नाते कहा था। भारतीय जनता पार्टी से अलग मेरी सामाजिक कुछ सरोकार भी है, मेरे कुछ दायित्व भी है, मेरी कुछ जिम्मेदारियां भी हैं, उनका निर्वहन अगर ना कर पाऊंगा तो शायद मेरा ही नहीं किसी भी व्यक्ति का जमीर आ, मुझे नहीं लगता कि ललकारता नहीं होगा इस चीज़ के लिए। सुशील मोदी जी की अपनी कुछ व्यवस्थाएं हो सकती हैं, लेकिन सुशील मोदी जी को मैं आज बड़े प्रखरता के साथ कहना चाहता हूं कि आदरणीय ये जो सरकार बनी हुई है एनडीए गठबंधन की, मिथिला की बड़ी मजबूत भूमिका रही है इसमें। आपने देखा होगा अधिकतर सीटें मिथिला ने दी है और पहली बार पूरे देश में ऐसा हुआ है कि मिथिला के सवर्णों ने ना कोई कैंडिडेट देखा है, ना कोई गठबंधन की आ, का पैमाना देखा, सिर्फ एक बड़े मजबूती से भाजपा के साथ खड़ा होके वोट देने का काम किया है। भाजपा को वोट दिया, हमने किसी और को नहीं देखा, भाजपा को वोट दिया। और इसका कारण था कि मिथिला में गजेंद्र झा जैसे राष्ट्रवादी लोग हैं, यह एक मजबूत कारण रहा। तो अब सुशील मोदी जी भी ये तय करें कि उनको मिथिला से सवर्णों का वोट चाहिए कि नहीं चाहिए, भाजपा को वोट चाहिए कि नहीं चाहिए। इस तरह का अनर्गल बयान अगर देते हैं तो ये तय जरूर करें। और मैं आप लोगों के माध्यम से मिथिला के जन जन और कण कण से भी आह्वान करना चाहता हूं कि इस तरह के व्यक्तियों के बयान को आप किस रूप में लेते हैं ये तय करें, और आप भी यह तय करें कि हमारी ईमानदारी का अगर इस तरह से सबब मिलेगा, ऐसा इनाम देंगे, तो फिर आगे हमें तय करना पड़ेगा कि हमें किसके साथ चलना है।
आप सवर्णों की केवल बात करते हैं या पूरे हिंदुओं की बात करते हैं? क्योंकि अगर हिंदुओं की बात करेंगे उसमें तो दलित भी हैं, सवर्ण भी हैं।
बिल्कुल, मैं जब भी बात करता हूं, गजेंद्र झा जब भी बात करता है तो सनातन धर्म की बात करता है, हिंदू राष्ट्र की बात करता है, अखंड राष्ट्र की बात करता है। ये ऐसे लोग हैं जो यह तय नहीं कर पाते हैं कि उन्हें करना क्या है। जीतन राम मांझी ने, उर्फ गिरगिट मांझी, मैं आज अभी वो आ, मैंने सुना कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं, मेरी संवेदनाएं उनके साथ हैं, प्रभु राम में वो निष्ठा रखें, अवश्य ठीक होंगे। लेकिन इस गिरगिट मांझी ने, आप देखिए, सबसे पहले इन्होंने राम के अस्तित्व पर प्रश्न उठाया। इनकी हिंदुस्तान की एकता अखंडता में इनका विश्वास नहीं है, सनातन धर्म में इनकी आस्था नहीं है। हिंदुओं को इन्होंने गाली दिया, हिंदू धर्म को कमजोर बताया, और फिर हिंदू धर्म के संवाहक, हिंदू धर्म का एक मजबूत करी, धर्म को आगे ले जाने वाले ब्राह्मणों को गाली दिया। जब आप देश को गाली देंगे, समाज को गाली देंगे, इतना ही नहीं, उन्होंने मांझी समाज अपने परिवार को भी गाली दिया है।
तो ये बताइए, हिंदुओं को आगे ले जाने वाला केवल ब्राह्मण समाज है?
नहीं, सबकी भूमिका है। लेकिन जैसे मैं इसको ऐसे मानता हूं, जैसे एक गाड़ी में बैठा हर व्यक्ति उस लक्ष्य तक जाएगा, लेकिन ड्राइवर आ, उस गाड़ी को आ, आप कहें तो ले लक्ष्य तक ले जाने का एक महत्वपूर्ण कड़ी हो सकता है। वैसे ही मैं मानता हूं कि पूरे ब्रह्मांड के अंदर में हर उस व्यक्ति जिसकी सनातन धर्म में आस्था है वह धर्म का पूरक है, परंतु वेदों में ही सनातन काल से ही ब्राह्मणों को धर्म का रक्षक माना गया, धर्म का संवाहक माना गया, प्रचारक माना गया। तो अहम भूमिका ब्राह्मणों की है, इसमें कतई दो राय नहीं है।
तो इन्हीं को इसी आ, मतलब इसी विचार को दलित समाज खारिज करता है और कहता है कि ब्राह्मण समाज कई सालों से, कई दशकों से ये दावा करता आया है कि हम फ्रंट सीट पर बैठेंगे, हम ही ड्राइवर हैं, हम ही ध्वजवाहक हैं हिंदू समाज के, तो वो वाले दिन अब ढल गए हैं। यही बात मांझी जी मांझी जी का भी कहना था कि मेरा आ, मेरा मेरा जो हमला था वो ब्राह्मणों पर नहीं था, ब्राह्मणवाद पर था।
नहीं, देखिए, ये दलितों का नहीं है। आप भी जाइए, मैं हजारों दलितों के बीच में गया हूँ, क्योंकि मैंने आ, ये ऐलान किया था कि मैं गिरगिट मांझी के, तथाकथित जीतन राम मांझी के पूरे परिवार के राजनीतिक श्राद्ध कर्म कर दूंगा, इनका पूरा राजनीतिक श्राद्ध कर्म करूंगा। तो उसके लिए मैं एक एक मांझी के घरों में जाने का मैंने कई जगह प्रयास किया है, कई जगह गया हूं और बड़े मजबूती से दलितों ने, मांझी समाज ने बड़े मजबूती से कहा कि नहीं भाई साहब, हम धर्म को मानते हैं, हम राम को मानते हैं, हम सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं। फिर मैंने पूछा आप मांझी का बहिष्कार नहीं करेंगे, जीतन राम मांझी का? उन्होंने कहा कि जरूर करेंगे और मैं करता हूं। आपने देखा, आप लोगों के माध्यम माध्यम से कई ऐसे वीडियो आए। तो ये वो तथाकथित लोग गिने चुने उंगली पे हैं जो अपनी राजनीतिक रोटी सेकने के लिए इस तरह का फिजूल बयानबाजी करते हैं और पूरे समाज में अलग थलग पड़ जाते हैं, अकेले पड़ जाते हैं।
कई ब्राह्मण मांझी जी के भोज में शामिल हुए थे।
हाँ, ब्राह्मण हुए थे, आप लोगों ने दिखाया था। मुझे तो सबसे पहला ब्राह्मण वो अर्जुन पंडित लगा था जिससे गले में स्वान का आई कार्ड लगा हुआ था। तो ब्राह्मणों का स्वरूप जो आप लोगों ने दिखाया, मुझे गर्व हुआ कि एक भी ब्राह्मण वहां नहीं पहुंचा और किराए भाड़े पे उनको लाना पड़ा। जीतन राम मांझी एक अच्छे डायरेक्टर भी नहीं है, क्योंकि उन्होंने जिन कलाकारों को ब्राह्मण का छद्म भेष धारण करवाया, वो भी आप लोगों ने पोल खोल दिया।
अब आगे की क्या रणनीति रहेगी? अब तो BJP ने आपको एग्जिट गेट दिखा दिया है, अब क्या?
हाँ, बड़ा बड़ा बड़े विडंबना की बात है। भारतीय जनता पार्टी जैसा दल जो जिसे सिद्धांतों का दल कहा जाता है, विचार परिवार कहा जाता है, उस दल से मुझे निष्कासन की बात मीडिया पे बड़े जोर शोर से हो रही है। अभी तक मुझे कोई पत्र नहीं मिला,
पत्र नहीं मिला है आप?
अभी तक कोई पत्र नहीं मिला निष्कासन का। लेकिन फिर भी मैं भारतीय जनता पार्टी में रहूँ या ना रहूँ, किसी राजनीतिक दल में गजेंद्र झा रहे या ना रहे, ये जो धर्म का ध्वजा उठाया है वो कहीं भी रहूँगा तो बेबाकी से और बुलंदी से करता रहूँगा। अगर ऐसे गजेंद्र झा को कोई ना पचा पाए तो कोई दल वाला मुझे ना बुलाए भैया तो अच्छा।
लेकिन ये बात तो कहेंगे कि अनर्गल बयानबाजी, मतलब जो बयान आपने दिया मांझी जी को लेकर, वो बयान क्या वापस से ऐसे बयान हमें देखने सुनने को मिलेंगे क्या?
अगर मेरे धर्म पे कोई आघात करेगा तो जिह्वा काटने की बात किया है मैंने, मेरे धर्म को कोई गाली देगा तो गर्दन काटने की भी बात हो सकती है, तैयार रहना पड़ेगा।
आप कैमरे पे ये बातें कह रहे हैं,
कह रहा हूँ, अगर गजेंद्र झा कह रहा है, मैं कह रहा हूँ
तो आपको यहाँ मतलब देश की कानून व्यवस्था पर भरोसा नहीं है?
पूरा है। जिस दिन कोई कैमरे पे आके हिंदुस्तान श्री राम को अपना इष्ट मानता है, हिंदू सनातन धर्म में राम भगवान है, हमारे पूजनीय हैं, अगर कोई उनको गाली दे, जिस सनातन धर्म में हम जन्मे फले फलीभूत हुए, मेरे उस हिंदू धर्म को कोई गाली दे, जिस कुल में मैं पैदा हुआ उस कुल को कोई उंगली दिखा के गाली दे, चिन्हित करके गाली दे, तो इससे अच्छा मेरे प्राणों की आहुति चली जाए, मैं जेल में चला जाऊँ, ये मंजूर है, लेकिन मैं ये आवाज़ उठाना बंद नहीं करूँगा।